नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। PM Modi की प्लानिंग ने कर दिया कमाल, अब भारत में ही बनेंगे कई बाहुबली विमान। खबर आते ही दुश्मन देशों में पसरा मातम। Maharashtra से लेकर Jharkhand तक इंडी गठबंधन में घमासान तेज, RJD को मनाने में जुटी Congress, तो अखिलेश यादव ने कहा राजनीति में त्याग के लिए कोई जगह नहीं। अरविंद केजरीवाल ने BJP पर साधा निशाना, बोले गुंडे भेजकर मुझे मारने की हुई कोशिश, तो पंजाब में सरकार के खिलाफ किसानों का नया आंदोलन, एक साथ राज्य के कई हाईवे जाम। बंगाल के उत्तर 24 परगना में ममता सरकार के खिलाफ गरजे Amit shah, घुसपैठ को लेकर दिया सख्त संदेश, बोले बांग्लादेश से घुसपैठ रुकने पर ही आएगी शांति। ईरान और इजराइल में छिड़ने वाला है महासंग्राम, अमेरिका की चेतावनी के बावजूद ईरान पीछे हटने को तैयार नहीं, बदला लेने की भरी हुंकार। सबसे पहली खबर में बात PM Modi की। देश को सैन्य मोर्चे पर आत्मनिर्भर बनाने की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्लानिंग ने कमाल कर दिया है। अब C-295 विमान भारत में ही बनेंगे। इस जहाज को बाहुबली कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि इसके विशालकाय आकार को देखकर ही दुश्मनों की गिग्गी बच जाएगी। PM Modi और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज कल गुजरात के वडोदरा में C-295 विमान के निर्माण के लिए टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का संयुक्त रूप से उद्घाटन करेंगे। C-295 aircraft facility देश में सैन्य विमानों के लिए प्राइवेट सेक्टर की पहली अंतिम असेंबली लाइन होगी। भारत के लिए इस असेंबली लाइन की अहमियत काफी अधिक होगी, क्योंकि इसमें विमान के निर्माण से लेकर उनके परीक्षण, डिलीवरी और एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस जैसे सभी काम किए जाएंगे। खबर है कि C-295 programme के तहत कुल छप्पन विमान सैन्य बेड़े का हिस्सा बनेंगे, जिनमें से 16 स्पेन से डिलीवर किए जाएंगे, जबकि अन्य 40 विमान भारत में ही बनेंगे। ये कितना बड़ा उपलब्धि है भारत।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी एक ग्लोबल लीडर हैं और एक विजन के साथ वो काम कर रहे हैं। दुनिया का चरित्र पिछले 30 सालों में बदला है। वो इसलिए भी क्योंकि ये दुनिया मल्टीपोलर वर्ल्ड होती चली जा रही है। पहले दो सुपर पावर हुआ करते थे, यूएसएसआर और अमेरिका। यूएसएसआर के खत्म होने के बाद अकेला सुपर पावर अमेरिका बना रहा, चीन कंपटीशन देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब चीन बहुत पीछे है, वो अभी एक डेवलप्ड कंट्री भी नहीं बन पाया है। तो ऐसे में जो दुनिया की जो तस्वीर उभर रही है वो एक मल्टीपोलर वर्ल्ड कि कई सारे लोग, कई सारे स्टेक्स इसके अंदर होंगे, कोई दादा नहीं होगा। और उस नजरिए से आप देखिए पिछले दस दिनों में प्रधानमंत्री मोदी ने क्या-क्या कर दिया। आप ब्रिक्स में जाते हैं, वहां चाइना से आप संधि कर लेते हैं, बॉर्डर प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं, पाकिस्तान को खदेड़ भगाते हैं ब्रिक्स से, रूस के साथ दोस्ती है ही। आप रिश्ते बना रहे हो जहां अमेरिका दबाव डाल रहा है यूरोपियन कंट्रीज के ऊपर, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी एक अलग रास्ते पे चल रहे हैं। ब्रिक्स से वो लौटे, लाइन पे लगे हुए हैं। जर्मनी के लोग आए, जर्मनी के प्रधानमंत्री आए, उन्होंने हिंदुस्तान के साथ डील किया। वो गए नहीं कि स्पेन के प्राइम मिनिस्टर आ गए, और उसके बाद यहां पे इतनी बड़ी डील, पूरी दुनिया भारत के साथ रिश्ते बनाने के लिए इच्छुक है, चाहे वो वेस्ट एशिया के मुस्लिम कंट्रीज हों, चाहे वो यूरोप के कंट्रीज हों, या फिर साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज हों, जापान हो, ऑस्ट्रेलिया हो, सबसे इंडिविजुअली हिंदुस्तान का रिश्ता बनता चला जा रहा है। आप ये समझिए कि ये सीधे सीधे अमेरिका की जो हुकूमत है, उसकी जो हेजेमनी है, उसकी जो तानाशाही है, उसके खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी खड़े हो रहे हैं और बिना दुश्मनी किए हुए।
जी वहीं चुनाव के बीच Maharashtra से लेकर Jharkhand तक इंडी गठबंधन में जमकर घमासान देखने को मिल रहा है। Jharkhand में तो महागठबंधन टूटने की नौबत आ गई है, क्योंकि RJD ने यहां कई सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारकर Congress जेएमएम की टेंशन बढ़ा दी है। इन सब के बीच अचानक Congress प्रभारी के दिल्ली पहुंचने की खबर भी आ जाती है और RJD को मनाने की कोशिश की जा रही है। तो दूसरी तरफ अखिलेश यादव ने Maharashtra में सीट बंटवारे को लेकर अपने सहयोगी दलों को अल्टीमेटम दे दिया है। सपा अध्यक्ष ने कहा कि हमारी पहली कोशिश गठबंधन में बने रहने की होगी। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि राजनीति में त्याग के लिए कोई जगह नहीं है। ये क्या चल रहा है इंडी गठबंधन के अंदर?
देखिए, ये इंडी गठबंधन शुरू से ही एक मिसनोमर है, नॉन एग्जिस्टेंट एंटिटी है। ये सिर्फ कागजों पे है, ख्यालों में है, जमीनी हकीकत से बिल्कुल दूर है। गठबंधन उसे कहते हैं जहां आपका जमीनी कार्यकर्ता, स्थानीय लोकल लीडर्स, वो मिलजुल के काम करने के लायक हो जाए। यहां तो लीडर्स के बीच ही कोई कोऑर्डिनेशन नहीं, कोई कोऑपरेशन नहीं।
जिस तरीके से एमवीए के अंदर खींचतान चल रही है, जिस तरीके से Congress पार्टी को ब्लैकमेल किया जा रहा है Maharashtra में, Jharkhand के अंदर, उससे तो यह साफ लग रहा है कि सारे लोग Congress को चूस के बिल्कुल खत्म कर देना चाह रहे हैं। रही बात Maharashtra की, वहां सीधे सीधे धमकी दी गई है, पांच सीट दे दो, नहीं तो हम पच्चीस खड़े कर देंगे। अब ये गठबंधन का तो लैंग्वेज नहीं है, ऐसे तो दुश्मन भी इस तरह की भाषा नहीं बोलते। यहां तो लोग बातचीत कर रहे हैं कि मेरा बेटा खड़ा हो रहा है, उद्धव ठाकरे, मेरा बेटा खड़ा हो रहा है, अपना कोई कमजोर उम्मीदवार दो, इस तरह के निगोशिएशंस होते हैं। ये दुश्मनों के साथ होता है। ये कैसी दोस्ती है, समझ के बाहर है। उधर Jharkhand के अंदर RJD दनादन उम्मीदवार की घोषणा कर रहे हैं। तो ये मुझे लग रहा है कि Congress पार्टी हरियाणा में जो हारी है उसके बाद से BJP कम और उनके सहयोगी दल ही Congress पार्टी को नीचा दिखाने में सबसे आगे चल रहे हैं।
जी, इस खबर में बात आम आदमी पार्टी की। एक तरफ आम आदमी पार्टी के संयोजक Arvind Kejriwal ने BJP पर गंभीर आरोप लगाए हैं और कहा है कि अगर मुझे कुछ भी होता है तो इसमें BJP का हाथ होगा, क्योंकि गुंडे भेजकर मुझे मारने की कोशिश हो रही है। तो दूसरी तरफ पंजाब में धान खरीदी में देरी से भड़के किसानों ने धरना प्रदर्शन और आंदोलन शुरू कर दिया है। राज्य सरकार से नाराज किसानों ने एक साथ कई हाईवे जाम किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। इस दौरान किसानों का कहना है कि सरकार ने अपना वादा पूरा नहीं किया है, सरकार उन्हें बर्बाद करना चाहती है। बहुत ज्यादा गुस्से में है किसान। तो
कहां है वो टेलीविजन चैनल के एंकर्स और यूट्यूब के ऊपर ज्ञान देने वाले, हाय अन्नदाता अन्नदाता अन्नदाता। जो लोग वो किसान आंदोलन कर रहे थे, तीन काला कानून, उस वक्त भी हम लोग कह रहे थे कि सरकार ने गलती कर दी, वापस नहीं लेना था। और ये किसान समझ रहे थे जिसे काला वो तो सोना निकला, और जिस कानून को आपने खत्म करवाया उसी की परेशानी आज पंजाब में किसानों को देखने को मिल रही है। क्या है मुद्दा? मुद्दा बहुत ही साफ है, वहां मंडी में खरीदारी नहीं हो रही, धान मंडी में पहुंच चुका है, अभी सिर्फ पच्चीस फीसदी, अभी बाकी धान अभी आया नहीं है। पच्चीस फीसदी जो उपज है वो अभी मंडियों के बाहर उसको रखा गया है। उस पच्चीस फीसदी में मात्र बारह से चौदह परसेंट ही सरकार धान खरीद पाई है। क्यों? क्योंकि पैसे नहीं है, इंतजाम नहीं है, आपने पहले से सोच के नहीं रखा। और मुख्यमंत्री भाग चुके हैं वहां से, वो कह रहे दिल्ली जाकर के बात करेंगे। अच्छा, वैसे तो लंबी चौड़ी भाषण देते थे कि एमएसपी मिलना चाहिए, सारे अनाज को खरीदना चाहिए, और अब जब आप, ये काम स्टेट गवर्नमेंट का है, जब आपके पास अब मौका आया तो आप खरीद नहीं रहे हो। वहां पे लगातार नुकसान किसको हो रहा है? अनाज बिकेगा नहीं तो नुकसान मंडी के मठाधीशों को नहीं, इन नेताओं को नहीं, ये किसान आंदोलन करने वाले आंदोलन जीवियों को नहीं, सीधा सीधा किसान को नुकसान होगा, क्योंकि किसान के पास पैसे नहीं आएंगे। दस पंद्रह दिन और टल गया तो धान खराब भी होने लग जाएगा, कोई बारिश वगैरह हो जाए तो एक और बड़ी मुसीबत। मतलब चारों तरफ से जो रियल किसान हैं वो पिस रहे हैं। तो इन लोगों को पकड़ के पूछना चाहिए। और पूरे पंजाब में सात आठ हाईवेज जाम कर दिए गए, लेकिन मीडिया में ये खबर तक नहीं है। क्यों? क्योंकि केजरीवाल नाराज हो जाएंगे, उनकी पोल पट्टी खुल जाएगी और मीडिया कोई और दूसरी स्टोरी चलाए केजरीवाल के लिए, तो इसलिए सवेरे सवेरे जो है उन्होंने आरोप लगा दिया कि मेरी जान जा सकती है, गुंडे भेजे जा रहे हैं, तो सारा डाइवर्ट कर दिया मामला जान माल के ऊपर कि केजरीवाल को के ऊपर गुंडे हमले कर रहे हैं। गुंडे नहीं है, गुंडे जो है काला झंडा लेकर के नहीं आते, गुंडे जो हैं वो इनकलाब जिंदाबाद नारेबाजी करते हुए नहीं आते, वो प्लेकार्ड लेकर के नहीं आते गुंडे, वो जनता आती है। तो ये मुझे लग रहा है कि ये जो तमाम जो नैरेटिव इन लोगों ने क्रिएट किया था कि किसान किसान आंदोलन या काला कानून, अब किसानों को उन्हीं नेताओं के गर्दन को पकड़ना चाहिए कि भाई ये बताओ अब कौन खरीदेगा इस धान को। ये आम आदमी पार्टी तो बड़े समर्थन में जुटे हुए थे, काला कानून जिसे ये लोग कहते हैं आज नहीं होता, तो ये जो मंडी के बाहर लाइन लगा हुआ है, अनाज खराब हो रहे हैं, तो वो प्राइवेटली बाजार में जाकर के बेच आते और अच्छे से दिवाली भी मनती, भैया दूज भी होता और पर्व त्योहार और खुशहाली का माहौल होता। लेकिन अपने पैर पे इन किसानों ने कुल्हाड़ी मारी है।
और अब बात Amit shah की। गृह मंत्री Amit shah ने पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले के पेट्रापोल यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार का उद्घाटन किया। इसके बाद ममता सरकार के खिलाफ जमकर गरजे। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए राज्य में घुसपैठ की समस्या पर चिंता जाहिर की और कहा कि बंगाल की जनता 2026 में परिवर्तन लाए। हम तभी राहत की सांस लेंगे जब हम सत्ता में आने पर घुसपैठ रोकेंगे, क्योंकि घुसपैठ रुकेगी तो ही बंगाल में शांति लौटेगी। इतना ही नहीं, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर टीएमसी सरकार की जमकर आलोचना की और राज्य के लोगों से 2026 में राजनीतिक बदलाव लाने का आह्वान किया। आज तो जमकर गरजे Amit shah.
भाई Amit shah आने वाले थे, इसलिए दो दिन से देखिए किस तरह से Mamata Banerjee कभी चिट्ठी लिख रही है, कभी कह रही है कि भाई पैसे नहीं मिल रहे, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, कई सारी चीजें कि सेंटर हमें पैसा नहीं दे रहा, सब कुछ। ये दरअसल Mamata Banerjee Amit Shah के स्वागत में कर रही थी, क्योंकि उनको मालूम था कि Amit Shah आएंगे और Amit Shah इसी घुसपैठियों की मुद्दे को उठाएंगे, क्योंकि ये सबसे बड़ा मुद्दा बन गया है। जिस हिसाब से बंगाल की जनता त्रस्त है कि जहां जिस मोहल्ले में, जिस इलाके में कोई नहीं होता था, सिर्फ हिंदू होते थे, वहां उनकी संख्या इतनी कम हो गई कि वो माइनॉरिटी हो गए। कहां से लोग आ रहे हैं? तो बांग्लादेश से आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि एक संगठित प्रयास चल रहा है, एक रैकेट बना हुआ है, एक सिंडिकेट है जो लोगों को लेकर के आता है, अलग अलग तरीके से उनको नागरिकता दिलाने की कोशिश। हालांकि नागरिकता मिलती नहीं है, लेकिन उनको इलेक्शन कार्ड बन जाता है, उनको आधार कार्ड दे दिया जाता है, और ये सारी चीजें सरकार के इशारे पे, पॉलिटिकल पार्टी के सानिध्य में सब कुछ होता है। तो गृह मंत्री ने ये मुद्दा उठाया है। ये सिर्फ बांग्लादेश, पश्चिम बंगाल में ही नहीं बल्कि Jharkhand में भी इसका असर देखने को मिलेगा।
जी, आखिरी खबर में बात ईरान और इजरायल की। अमेरिका ने ईरान को चेतावनी दी है कि वह इजरायल से बदला लेने की बात मन से निकाल दे। अमेरिका की इस चेतावनी को पश्चिम एशिया में तनाव को कम करने की कोशिश के रूप में देखा जा रहा है। इजरायल ने ईरान के सैन्य ठिकानों पर हमले किए हैं। यह हमले ईरान के तरफ से उसके ऊपर मिसाइल बरसाने के बदले में किए गए। हालांकि ईरान के ऊपर अमेरिका और अन्य देशों की चेतावनी का असर पड़ता नजर नहीं आ रहा है। वह इजरायल से बदला लेने पर अड़ा हुआ है। ईरान का कहना है कि वह अपनी रक्षा के लिए जरूरी कदम उठाएगा, क्योंकि इजरायली हमले में उसके चार सैनिक मारे गए हैं। ईरान की धमकी के बाद मिडिल ईस्ट में बड़े पैमाने पर युद्ध का खतरा मंडराने लगा है। अमेरिका ने चेतावनी तो दी है, लेकिन ईरान मानने को तैयार नहीं है।
भाई ईरान किस मुंह से ये बात कह रहा है कि हमारे चार सैनिक मारे गए हैं, हम बदला लेंगे? अभी खबर आई कि कोई अननोन व्यक्ति ईरान के अंदर से ही दस ईरानी सैनिकों की हत्या कर दी। इनके अंदर से ही आकर के दस को मार गिराया और वो गायब हो गया, पकड़ाया भी नहीं। तो इसका बदला लेने कहां के लिए जाएंगे आप? अमेरिका इसलिए कह रहा है ये बात क्योंकि आपने मिसाइल से अटैक किया, एक सौ अस्सी मिसाइल मारे, एक चिड़िया भी नहीं मरी, वो सारे के सारे जो है वो बेकार चले गए। अब इजराइल तो चुप बैठेगा नहीं। अमेरिका ने कहा, पूरी दुनिया ने भी कहा कि आपके ऊपर हमला हुआ है तो रिटेलिएट करने का अधिकार है आपके पास। लेकिन इजराइल ने किस तरीके से हमला किया उससे डिपेंड करता है कि भाई आप अपने अधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर आपने कोई जाति कर दी। कि जैसे अगर आपने कोई बड़े बड़े बॉम्ब मार दिए होते, सिविलियन इलाके पे मार दिया होता। हालांकि खमनाई साहब वो डर के मारे छिपे हुए हैं बंकर के अंदर, वो छिपे हुए हैं। सौ फाइटर प्लेन से जो है अटैक किया गया, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को ही टारगेट किया गया और उसके बाद ये लोग वापस आ गए। वेल एंड गुड, आपने मिसाइल से अटैक किया, एयर स्ट्राइक किया गया, यहीं पे मामला खत्म हो जाए, यही अमेरिका कह रहा है। क्योंकि अगर अब ईरान कोई हमला करेगा तो फिर इजराइल फिर चुप बैठेगा नहीं, और अगर युद्ध होता है मिडिल ईस्ट के अंदर में तो पूरी ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर इसका इंपैक्ट होगा। इसका इंपैक्ट ऑयल एक्सपोर्ट के ऊपर होगा, कीमतों के ऊपर होगा। ऑलरेडी दुनिया भर की इकोनॉमी जो है वो खराब स्थिति में चल रही है, एक और प्रॉब्लम शुरू होगा तो ग्लोबल पॉलिटिक्स और ग्लोबल इकोनॉमी इन दोनों के ऊपर इसका इंपैक्ट होने जा रहा है। इसलिए अमेरिका सहित बाकी सेंसिबल देश ईरान को कह रहे हैं कि अब तुमने भी कर दिया, इन्होंने भी कर दिया, मामला यहां पे खत्म करो, और अगर आपने फिर से कोई जवाबी कार्रवाई की तो ये अगर एक्सेलेरेट करेगा तो ये पूरी दुनिया के लिए ठीक नहीं होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद से तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।